नमस्ते बच्चों, आज मैं आप लोगों को Class 6 Bal Ram Katha पढ़ाने जा रही हूँ और इससे पहले मैं Class 6 Vasant और Class 6 Bal Ram Katha का सारा वीडियो बना चुकी हूँ। उसको देखने के लिए आप ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं या नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं या प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और बच्चों, आप मुझे इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो पाठ शुरू करते हैं। दंडक वन में दस वर्ष, इसका मैं समरी पढ़ाने जा रही हूँ और एग्जाम के लिए प्रश्न उत्तर भी नीचे रहेंगे, कुछ कठिन वर्ड भी है उसको भी आप याद कर लीजिएगा। पाठ शुरू करते हैं। चित्रकूट में राम। तो क्या होता है, चित्रकूट अयोध्या से केवल चार दिन की दूरी पर था और चित्रकूट अयोध्या से चार दिन की दूरी पर था। अयोध्या से लोग वहां आते रहते थे, कई कार्यों की राय मांगते थे और विभिन्न प्रश्न करते थे। राम को यह राजकाज में हस्तक्षेप की भांति लगता। और क्या होता था, वहाँ से अयोध्या से लोग आते रहते थे, बहुत तरह के प्रश्न करते थे। तो राम को जो भी वहाँ पर काम करना था उसमें उनको हस्तक्षेप की भांति लगता था। अतएव राम वहाँ से दूर चले जाना चाहते थे और वहाँ पर उन्हें बाधा हो रहा था। हस्तक्षेप मतलब बाधा हो रहा था। तो राम चाह रहे थे कि वे वहाँ से दूर चले जाएं। वहाँ रहकर तपस्या करने वाले ऋषि मुनियों की को तपस्या में कोई बाधा नहीं थी। राम लक्ष्मण उस वन से राक्षसों राक्षसों का सफाया कर दिया था, पर मुनिगण वन छोड़ना चाहते थे। अब क्या हो रहा है, दंडकारण्य की ओर प्रस्थान। अब दंडकारण्य की ओर राम लक्ष्मण प्रस्थान करेंगे। राम लक्ष्मण और सीता चित्रकूट छोड़कर दंडकारण्य की ओर चल पड़े। अब क्या होता है, राम जब वन की ओर जाते हैं तो कहाँ कहाँ उन्हें जाना पड़ रहा है, इस बात की इसमें जानकारी दिया गया है कि राम लक्ष्मण और सीता चित्रकूट छोड़कर दंडकारण्य की ओर चल पड़े। दंडकारण्य एक जगह का नाम है, तो वहाँ पर वो लोग चले गए। यह वन घना था, इसमें अनेक तपस्वियों के आश्रम थे। राक्षस भी वहाँ बहुत थे, वे ऋषि मुनियों को कष्ट देते थे। राम को देखकर मुनिगण बहुत प्रसन्न हुए। उन्होंने राम से कहा, आप उन दुष्ट मायावी राक्षसों से हमारी रक्षा करें। और जब राम वहाँ पहुँचते हैं तो मुनि जो ऋषि मुनि थे वे बहुत ही जो है खुश हो गए हैं और कह रहे हैं कि यह जो मायावी राक्षस हमें परेशान कर रहे हैं, इससे हमारी रक्षा करें। राम लक्ष्मण और सीता दंडकारण्य में दस वर्ष रहे। वे स्थान और आश्रम बदलते रहे। वे क्षणभंग क्षरभंग मुनि के आश्रम पहुँचे। आश्रम वासियों ने राम को हड्डियों का ढेर दिखाया। ये ऋषियों के कंकाल थे जिन्हें राक्षसों ने मार डाला था। और जब वहाँ पर वे क्षरभंग मुनि के आश्रम जब पहुँचते हैं राम, तो वहाँ पर जो है वे मुनि क्या करते हैं, आश्रमवासियों ने वहाँ पर राम को हड्डियों का ढेर दिखाया। बहुत सारा वहाँ पर हड्डी पड़ा हुआ था। वह सारा जो हड्डी था वह ऋषि मुनियों का था और वहाँ पर जो राक्षस थे वे क्या करते थे, ऋषि मुनि को मार डालते थे। तो वही सब राम को दिखाया गया। सुतीक्ष्ण मुनि ने भी राम को राक्षसों के अत्याचार की कहानी सुनाई। अब पंचवटी में राम पहुँचते हैं। मुनि ने राम को गोदावरी तट पर पंचवटी जाने को कहा। अब मुनि क्या करते हैं, राम को गोदावरी तट पर पंचवटी जाने को कहते हैं। वनवास का शेष समय दोनों राजकुमारों और सीता ने वहीं गुजारा। पंचवटी के मार्ग में जटायु मिला। उसने उन्हें विश्वास दिलाया कि वह वन में उनकी सहायता करेगा। पंचवटी में लक्ष्मण ने बहुत सुंदर कुटिया बनाई। वहाँ का वातावरण बहुत ही मनोरम था, मतलब सुंदर था। इस बीच राम लक्ष्मण ने राक्षसों का खूब संहार किया और वहाँ पर जो राक्षस ऋषि मुनु मुनियों को परेशान करते थे तो क्या किए, सारे ऋषि सारे राक्षसों को राम और लक्ष्मण मिलकर मार देते हैं। इससे तपस्वी शांति से तप करने लगे। अब उन लोगों के तपस्या में कोई भी बाधा नहीं आता था। लक्ष्मण द्वारा शूर्पणखा के नाक नाक कान काटना। अभी इस घटना के बारे में इसमें बताया जा रहा है कि लक्ष्मण शूर्पणखा जो रावण की बहन थी उसका नाक और कान किस तरह से काट दिए हैं, किस कारण काटे हैं, इसके बारे में बताया है। एक दिन क्या होता है, लंका के राजा रावण की बहन शूर्पणखा वहां पर आई। उसने माया से सुंदर स्त्री का रूप धारण कर लिया और राम से कहा कि वह उससे विवाह करना चाहती है। और उसी समय क्या करती है, शूर्पणखा बहुत सुंदर सा रूप धारण कर लेती है, रानी के जैसा बन जाती है और राम से विवाह करना चाहती है, मतलब शादी करना चाहती है। राम ने कहा, मेरा विवाह हो चुका है। राम के मना करने पर वह लक्ष्मण के पास गई। लक्ष्मण ने उसे फिर राम के पास भेज दिया। शूर्पणखा इन दोनों के बीच भागती रही। क्रोध में आकर शूर्पणखा ने सीता पर झपट्टा मारा और वहां पर जो सीता थी कुटिया में, वहां पर जाकर शूर्पणखा उसको मारने के लिए दौड़ती हैं, नाखून बड़ा बड़ा कर लेती हैं और राक्षस का रूप जैसा धारण करके सीता को मारना चाहती है। लक्ष्मण ने तत्काल उठकर तलवार खींची और उसके नाक कान काट लिए। वह अपने सौतेले भाई खर और दूषण के पास गई। अब क्या होता है, राम द्वारा राक्षसों का दमन। अब किस तरह से राम द्वारा राक्षस का दमन हो रहा है, तो बदला लेने आए राक्षसों को राम ने मार गिराया। अब जो शूर्पणखा का नाक कान काट लिया गया है तो बदला लेने के लिए राक्षस वहां पर आ जाता है।
राम ने पराक्रम को देख, राम के पराक्रम को देख खरदूषण पूरी सेना के साथ आए। घमासान युद्ध हुआ। अंत में राम की विजय हुई। कुछ राक्षस जान बचाकर भाग गए। भागने वाले राक्षसों में से एक राक्षस अकंपन ने सीता के अपहरण का सुझाव दिया। रावण सीता हरण के लिए तैयार हो गया, पर मारीच ने रावण को सीता का हरण न करने के लिए कहा और मारीच कहा कि नहीं, सीता को आप किडनैप नहीं कर सकते हैं। रावण लंका लौट गया। अब स्वर्ण मृग पकड़ने के लिए सीता का अनुरोध अनुरोध। अब क्या हुआ, एक सोने का वहां पर हिरन, जहाँ सीता का कुटिया था, राम सीता लक्ष्मण जहाँ रह रहे थे वहाँ पर एक कुटिया बना हुआ था। वहाँ अचानक से एक मायावी हिरन आ जाता है। यह सब किसका चाल था? रावण का था। और सीता माँ जहाँ पर थी वहाँ से वह मृग भागने लगता है तो सीता अनुरोध करती हैं राम से कि यह सुंदर सा हिरन हमें चाहिए। थोड़ी देर में शूर्पणखा रावण के पास पहुंची। उसने उसे अपने नाक कान काटने की कहानी कह सुनाई। रावण फिर मारीच के पास गया और उसने मदद मांगी। विवश होकर मारीच को रावण का आदेश मानना पड़ा। मारीच सोने के हिरन का रूप धारण कर कुटी के पास घूमने लगा। जैसा कि मैं अभी बताई थी आप लोगों को कि शूर्पणखा का जब नाक कटता है तो वह अपने भाई के पास, रावण के पास चली जाती है और कहानी सुनाती है कि राम हमसे शादी नहीं किया, लक्ष्मण को भी मैं शादी के लिए प्रस्ताव की तो लक्ष्मण मुझे नाक कान काट लिया। तो क्या होता है, अब जो है रावण बदला लेना चाहता है और सोने का हिरन, मायावी हिरन बन बनकर सीता की कुटिया के आसपास घुमाता है ताकि जैसे ही राम लक्ष्मण हिरन को पकड़ने जाएंगे तो क्या होगा, तब तक सीता को लेकर किडनैप करके रावण लंका चला जाएगा। फिर क्या होता है, रावण तपस्वी का वेश, मतलब ऋषि मुनि जैसा वेश धारण कर पेड़ के पीछे छिप गया। सीता हिरन पर मुग्ध हो गई। उन्होंने राम से उसे पकड़ने को कहा। सीता की इच्छा पूरी करने के लिए कुटी से निकलते समय राम ने लक्ष्मण को बुलाया, उसे सीता की रक्षा करने का आदेश दिया। लक्ष्मण धनुष लेकर कुटी के बाहर खड़े हो गए। और क्या होता है, उसी समय जो है सीता माँ भेज देती है किसको, राम को हिरन पकड़ने के लिए। और जैसे ही राम हिरन पकड़ने के लिए जाते हैं और कुटिया के बाहर लक्ष्मण क्या करते हैं, लक्ष्मण रेखा खींच देते हैं कि इससे बाहर नहीं जाना। लेकिन अनायास ही सीता माँ से भिक्षा लेने रावण आ जाता है और जैसे ही भिक्षा देने लगती है सीता माँ, उसी समय क्या होता है, लेकर सीता को लेकर रावण किडनैप करके लंका चला जाता है। तो ये आगे मैं पार्ट में आप पढ़ेंगे, लेकिन इसमें यही दिखाया गया है कि लक्ष्मण धनुष लेकर कुटी के बाहर खड़े हैं। और देखिए बच्चों, इसमें कठिन वर्ड है कुछ, इसको भी याद कर लीजिएगा आप, और एग्जाम के लिए प्रश्न उत्तर है। पहला प्रश्न है, राम ने चित्रकूट में न ठहरने का निश्चय क्यों कर लिया था? उत्तर, चित्रकूट में न ठहरने के निश्चय के पीछे कई कारण थे। चित्रकूट अयोध्या से चार दिन की दूरी पर था। वहाँ लोगों का आना जाना लगा रहता था। वे राजकाज के बारे में राम से राय मांगते थे। राम इसे राजकाज में हस्तक्षेप मानते थे। दूसरा कारण यह भी था कि अब इस वन में राक्षसों का सफाया हो चुका था। अब ऋषि मुनियों की तपस्या में कोई बाधा नहीं थी, इसलिए राम ने चित्रकूट में न ठहरने का निश्चय किया। दूसरा प्रश्न है, राक्षसों के प्रति सीता और राम के विचारों में क्या भिन्नता थी? उत्तर, राक्षसों के प्रति राम का यह मत था कि राक्षसों का विनाश कर देना चाहिए ताकि वे देवताओं का अनिष्ट न करें। वे अपनी मायावी शक्तियों से ऋषि मुनियों को भी कष्ट पहुंचाते हैं। दूसरी ओर सीता का यह मत था कि राम बिना वजह राक्षसों का वध न करें क्योंकि उन्होंने उनका कोई अहित नहीं किया। तीसरा प्रश्न है, राम, लक्ष्मण और सीता को दंडकारण्य में मुनियों ने क्या बताया? उत्तर, राम, लक्ष्मण और सीता दंडकारण्य में स्थान और आश्रम बदलते रहे। वे जब शरभंग मुनि के आश्रम में पहुंचे तो वहां बहुत कम तपस्वी थे। उन्होंने राम को हड्डियों का ढेर दिखाते हुए बताया कि वे उन ऋषियों के कंकाल हैं जिन्हें राक्षसों ने मार डाला है। अब हमारे लिए भी यहाँ रहना संभव नहीं है। सुतीक्ष्ण मुनि ने भी राम को राक्षसों के अत्याचार की कहानी सुनाई। चौथा प्रश्न है, लक्ष्मण ने शूर्पणखा के नाक कान क्यों काट लिए थे? उत्तर, शूर्पणखा राम को देखकर उन पर मोहित हो गई थी। वह राम को पाने के लिए आतुर हो गई। उसने माया से सुंदर स्त्री का रूप बना लिया और राम के पास चली गई। उसने उनसे कहा कि मैं तुमसे विवाह करना चाहती हूँ। राम ने सीता की ओर संकेत करते हुए कहा कि यह मेरी पत्नी है, मेरा विवाह हो चुका है। राम के मना करने पर वह लक्ष्मण के पास गई। लक्ष्मण ने यह कहकर कि मैं राम का दास हूँ, तुम मुझसे विवाह कर दासी बन जाओगी, राम उसे राम के पास भेज दिया। जब राम और लक्ष्मण में से किसी ने भी उससे विवाह करना स्वीकार नहीं किया तो शूर्पणखा ने क्रोध में आकर सीता पर झपट्टा मारा, मतलब उसको मारने के लिए दौड़ी। यह देखकर लक्ष्मण ने तत्काल तलवार खींची और उसके नाक और कान काट लिए। पांचवा प्रश्न है, रावण सीता हरण के लिए क्यों तैयार हो गया था? उत्तर, पंचवटी में रहते हुए राम ने अनेक राक्षसों का संहार कर दिया था।
एक बार खरदूषण ने अपनी पूरी सेना के साथ आक्रमण कर दिया। राम, लक्ष्मण और राक्षस सेना में घमासान युद्ध हुआ। अंत में राम की विजय हुई। कुछ राक्षस बचकर भाग निकले। उनमें अकंपन भी था। वह रावण के पास गया और उससे कहा कि राम को मारने का एक ही उपाय है, सीता का अपहरण। इससे उनके प्राण स्वयं ही निकल जाएंगे। इससे राम सीता हरण के लिए तैयार हो गया। छठा प्रश्न है, रावण ने सीता हरण के लिए क्या योजना बनाई? उत्तर, रावण ने सीता हरण के लिए मारीच की मदद लेने का निश्चय किया। उसने डरा धमकाकर मारीच को इसके लिए तैयार कर लिया। रथ पर बैठकर रावण और मारीच पंचवटी पहुंच गए। कुटी के निकट आकर मायावी मारीच ने सोने के हिरण का रूप धारण कर लिया और कुटिया के आसपास घूमने लगा। सीता उस हिरण पर मुग्ध हो गई और राम ने उसे पकड़कर लाने के लिए कहा। राम उसे पकड़ने के लिए बहुत दूर निकल गए। सातवां प्रश्न है, सीता हरण का विचार एक बार छोड़ देने पर रावण ने फिर सीता हरण का निश्चय क्यों किया? उत्तर, रावण सीता का हरण करना चाहता था, पर मारीच के कहने पर उसने सीता हरण का विचार छोड़ दिया। इस बीच शूर्पणखा लंका पहुंची। उसने चीखते चिल्लाते और विलाप करते हुए रावण को लक्ष्मण द्वारा नाक कान काटने की घटना की जानकारी दी। उसने रावण को फटकारा और ललकारते हुए कहा कि तुम्हारे महाबली होने से क्या लाभ, तुम्हारे रहते मेरी यह दुर्गति, तुम किसी को मुंह दिखाने लायक नहीं रह गए। उसने राम लक्ष्मण के बल की भी प्रशंसा की। सीता को भी उसने अतीव सुंदर बताया और कहा कि वह तो तुम्हारे महलों में रहने योग्य है, मैं उसे तुम्हारे लिए लाना चाह चाहती थी। लक्ष्मण ने क्रोध में मेरे नाक और कान काट दिए। शूर्पणखा से यह सुन रावण ने एक बार फिर सीता हरण का निश्चय कर लिया। और बच्चों, इसमें कुछ MCQ प्रश्न उत्तर है जो कि एग्जाम में पूछे जाएंगे। चित्रकूट अयोध्या से कितने दूर दूरी पर थी? उत्तर है क, चार दिन की। और दूसरा प्रश्न है, राम लक्ष्मण और सीता चित्रकूट से कहाँ गए? उत्तर है क, दंडकारण्य। तीसरा प्रश्न है, राम ने चित्रकूट से प्रस्थान क्यों किया? इसका उत्तर है ग, चित्रकूट से अयोध्या पास पड़ता था और वहां से लोग उन्हें मिलने आते रहते थे। यह राजकाज में हस्तक हस्तक्षेप की भांति था। चौथा प्रश्न है, दंडकारण्य के मुनियों ने राम से क्या आग्रह किया? उत्तर क, राक्षसों को मारने का। पांचवा प्रश्न है, सबसे पहले विंध्याचल पार करने वाले ऋषि का क्या नाम था? उत्तर है ख, अगस्त्य।
अगस्त्य मुनि था। और छठा प्रश्न है, शूर्पणखा ने राम से क्या आग्रह किया? उत्तर है ग, राम से शादी का आग्रह किया। सातवां प्रश्न, शूर्पणखा का नाक किसने काटा? उत्तर है ख, लक्ष्मण ने। आठवां प्रश्न है, खर और दूषण कौन थे? उत्तर है ग, राक्षस। नाइन नंबर प्रश्न है, रावण मारीच के पास क्यों गया? उत्तर है ख, सीता हरण के लिए सहायता मांगने हेतु। दस नंबर प्रश्न है, सीता को हरने हेतु मारीच ने क्या रूप बन, बनाया? उत्तर है ख, हिरण का। तो इसी के साथ बच्चों पाठ की समाप्ति होती है। आशा है आप लोगों को सारा पाठ अच्छी तरह समझ में आ गया होगा और एग्जाम के लिए अच्छी तरह तैयार कर लीजिएगा। और बच्चों आप मेरे चैनल devz nagri को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन बटन है उसे क्लिक कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा, कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा कि आपको यह पाठ कैसा लगा। नए पाठ के साथ फिर मैं मिलूंगी बच्चों, धन्यवाद।